वेलकम बैक एवरीवन, आप सभी कैसे हैं? जैसा कि आपने थंबनेल पर देखा, छत्तीसगढ़ सेट एग्जाम 2019। जी हाँ फ्रेंड्स, छत्तीसगढ़ सेट एग्जाम का नोटिफिकेशन आउट हो चुका है। आज इस वीडियो में मैं आपको सभी इंपॉर्टेंट डेट्स और क्या सब्जेक्ट हैं इसके बारे में मैं आपसे बात करूंगा। वैसे एक बहुत अच्छी बात यह है कि देखिए, आप नेट का प्रिपरेशन तो कर ही रहे हैं और साथ में अगर आप इस एग्ज़ाम पर भी फोकस करते हैं तो आपके नेट एग्ज़ाम में सफल होने की ज़्यादा उम्मीदें बढ़ जाती हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि जैसे मान लीजिए अभी आप जो नेट एग्ज़ाम दे चुके हैं वो तो निकल चुका है, वो हो चुका है। अब नेक्स्ट एग्ज़ाम दिसंबर के टाइम पे होगा। तो होता क्या है कि आप इस टाइम पे थोड़ा सा खालीपन महसूस कर रहे होंगे कि कैसे, अभी तो नोटिफिकेशन भी नहीं आया है नेट का एग्ज़ाम का, तो कैसे पढ़ें, या फिर अभी होता क्या है कि जब एग्ज़ाम आने वाला होता है तभी मोस्टली लोग पढ़ाई करते हैं। तो अभी ये बीच में जो आपके लिए एक सेट एग्ज़ाम का मौका मिला है, तो आई थिंक आपको इसको अप्लाई करके इस एग्ज़ाम में शामिल होना चाहिए। ऐसा करने से आपका ये बेनिफिट होगा कि आप जो खालीपन महसूस कर रहे हैं वो खालीपन नहीं होगा। आप अभी से फोकस करके चलिए कि आपको एक दो महीने बाद एग्ज़ाम देना है और इसके बाद फिर से स्टडी करेंगे, फिर से आपका नेट का एग्ज़ाम आ जाएगा। तो खालीपन आप महसूस नहीं करेंगे और आप अच्छे से अपनी स्टडी को कॉन्टिन्यूस रख सकते हैं। तो आज इस वीडियो में देखते हैं कि जो सेट एग्ज़ाम है वो क्या है और इसकी इम्पोर्टेंट डेट्स क्या हैं। वैसे अगर जो लोग नहीं जानते हैं तो समझ लीजिए, जिस तरह से नेट एग्ज़ाम अपने नेशनल लेवल पर होता है, जैसे बोलते हैं नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट, उसी तरह से स्टेट लेवल पर होता है सेट एग्ज़ाम यानी स्टेट एलिजिबिलिटी टेस्ट। दोनों के जो पेपर पैटर्न होता है सेम होता है, कोई अंतर नहीं होता है, इसलिए आप इसको दीजिए। इससे आप नेट एग्ज़ाम में ज़्यादा अच्छा स्कोर कर सकते हैं, अपना कॉन्फिडेंस बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखिए जो सेट एग्ज़ाम है, सेट एग्ज़ाम का जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है ये twenty two seven two thousand nine को रिलीज हुआ था। ये विज्ञापन आप देख सकते हैं कि कार्यालय आयुक्त उच्च शिक्षा संचालनालय इंद्रावती भवन द्वितीय एवं तृतीय तल अटल नगर जिला रायपुर छत्तीसगढ़ से ये जारी किया गया है। तो ये सारी चीज़ें हैं यहाँ पे। इसके बाद हम देखते हैं कि इम्पोर्टेंट डेट क्या है। तो यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट डेट है, आवेदन पत्र भरने की प्रारंभिक तिथि ये twenty two seven two thousand nineteen से शुरू हुआ है और ऑनलाइन आवेदन पत्र भरकर ऑनलाइन परीक्षा शुल्क जमा करने की अंतिम तिथि thirteen eight two thousand nineteen मंगलवार तक के लिए है। और एग्ज़ाम डेट फाइनली आपको eight nine two thousand nineteen रविवार को ये आपका फाइनल एग्ज़ाम डेट है। तो देखिए आपके पास अच्छा मौका है, आपके पास जो एक महीने का या कुछ चालीस दिन का समय है, इसको फोकस करिए अच्छे से, सोचिए कि मुझे इसे टारगेट करना है, तो आप अपने गोल में लगे रहेंगे और आपको एक खालीपन महसूस नहीं होगा। इसलिए ज़्यादा ज़रूरी है कि आप इस एग्ज़ाम को दीजिए। और यहाँ पे जो एग्ज़ाम टाइम है वो जो पेपर फर्स्ट है उसका जो टाइम है सुबह दस बजे से ग्यारह बजे तक, और जो पेपर सेकंड है वो साढ़े ग्यारह बजे से वन थर्टी तक। तो इस तरह से ये पेपर वन और पेपर फर्स्ट दोनों की टाइमिंग है। पेपर फर्स्ट सेम वैसे ही जैसे कि आप नेट एग्जाम में देते हैं। पेपर सेकंड जो आपका, आपका पर्टिकुलर सब्जेक्ट होता है उसके लिए होता है। और इसके जो मेन सेंटर्स बनाए गए हैं अंबिकापुर, बिलासपुर, दुर्ग, जगदलपुर एवं रायपुर। ये रायपुर में ये पांच मेन मुख्यालय सेंटर बनाए गए हैं। और इसकी जो एग्ज़ाम फीस है that is not too much enough, only जो जनरल कैटेगरी के लोग होते हैं उनके लिए तीन सौ पचास रुपये है, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए दो सौ पचास है, और अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, निःशक्त जन, तृतीय लिंग के लिए केवल दो सौ रुपये है। तो आप इसे अप्लाई करिए, कम फीस है, और अपनी तैयारी को अच्छे से बूस्ट करिए। बहुत अच्छा गोल्डन चांस है आपके लिए। इसके बाद देखिए जो 18 सब्जेक्ट है वो कौन-कौन से इस पर रखे गए हैं। इस पर 18 सब्जेक्ट रखे गए हैं: Hindi, political science, sociology, geography, mathematical science, life science, commerce, Sanskrit, library and information science, home science, English, economics, history, physical science, chemical science, computer science and applications, law, psychology and physical education. ये 18 सब्जेक्ट हैं। अगर आप इन सब्जेक्ट की कैटेगरी में हैं तो इसे आप ज़रूर अप्लाई करिए। आपको एक अच्छा सा मौका मिला है कि नेट एग्जाम के लिए आप बिजी रहेंगे, आप फोकस रहेंगे अपनी स्टडी पर, आप खालीपन महसूस नहीं करेंगे। और ये सारी चीज़ें हैं जो शैक्षणिक योग्यता है सेम वैसी है जैसे कि आपके नेट एग्जाम के लिए होते हैं। वही आपका एमए है जो 50% होना चाहिए, और जो अन्य अदर कैटेगरी के लोग हैं उनके लिए 50% का, का कोटा हो जाता है। तो ये सभी चीज़ें हैं। और इसके बाद जो यहाँ पर बताया गया है जो आपका एग्ज़ाम पैटर्न है वो सेम वैसी है नेट जैसा। फर्स्ट पेपर में आप 100 अंक का होगा, इसमें 50 प्रश्न हैं, सभी करने हैं, एक घंटे में करने हैं, और टाइमिंग भी बताया गया है। और जो आपका सेकंड पेपर है आपके सब्जेक्ट का, उसमें 200 अंक हैं और इसमें 100 प्रश्न हैं, इसमें आपको 2 घंटे का समय दिया गया है। तो इस तरह से आप अपने फ्रेंड्स को भी इस इंफॉर्मेशन को शेयर कर सकते हैं। This is important news. इसे आप अप्लाई कीजिए और अच्छी बात है कि अप्लाई करने से आपके पास एक गोल रहेगा कि मुझे सेट का एग्ज़ाम देना है, मुझे स्टडी करनी है, आप अच्छे से पढ़ाई करेंगे। इसके बाद फिर से नेट का एग्ज़ाम आएगा तो उस टाइम पर आप कम समय आपके पास बचेगा और फिर से आप अच्छे से स्टडी कंटिन्यूस रख के अपना एग्ज़ाम दे सकते हैं। तो I think you should apply this and अपने फ्रेंड्स को भी शेयर कीजिए, उनके पास भी इंफॉर्मेशन पहुँचे और आप आगे बढ़िए। So thanks for watching this video. मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।